धनतेरस पर भूल कर भी न खरीदें ये पांच चीजें। हिंदू धर्म में दिवाली को प्रकाश, ज्ञान और अच्छाई की जीत का प्रतीक माना जाता है। इस दिन जलने वाले दीपक की रोशनी हम सभी के जीवन से अंधकार को दूर करती है। भारत सहित अन्य देशों में दिवाली के पर्व को बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत धनतेरस से होती है। पंचांग के अनुसार धनतेरस का त्योहार कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा के साथ साथ मां लक्ष्मी और कुबेर महाराज की आराधना करनी चाहिए। इससे धन दौलत में वृद्धि होती है। इस साल 29 अक्टूबर 2024 को धनतेरस का त्योहार मनाया जाएगा। इस दिन सोना, चांदी व झाड़ू को खरीदना बेहद शुभ होता है। इससे पूरे साल घर में बरकत बनी रहती है। परंतु इस दिन कुछ चीज़ों को खरीदने से बचना चाहिए। इससे आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसे में आइए जान लेते हैं कि धनतेरस पर किन चीज़ों को नहीं खरीदना चाहिए। लोहा न खरीदें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन लोहा या लोहे से बनी वस्तुओं की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। ऐसा करना अशुभ हो सकता है। ज्योतिष के अनुसार धनतेरस पर लोहे की वस्तु को घर लाने से आर्थिक समस्याएं हो सकती हैं। एल्यूमिनियम और स्टील। धनतेरस के दिन एल्यूमिनियम की वस्तुएं भी न खरीदें। इससे घर में दरिद्रता का वास होता है। इस दौरान स्टील की चीजें भी न लें। माना जाता है कि इससे घर में नकारात्मकता का वास होता है। मिट्टी के बर्तन। मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन मिट्टी से बने बर्तनों को नहीं खरीदना चाहिए। इससे परिवार की सुख शांति में भी कमी आती है। कांच के बर्तन। आमतौर पर धनतेरस के दिन घर की सजावट व रसोई घर की चीज़ों की खरीदारी की जाती है। इस दौरान कुछ लोग कांच के बर्तन भी घर ले आते हैं, जो उचित नहीं है। मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन कांच खरीदने से बचना चाहिए। इससे बरकत पर प्रभाव पड़ सकता है। काले कपड़े। इस दौरान वस्त्रों को खरीदना बेहद शुभ होता है, परंतु काले रंग के कपड़े न खरीदें। इससे घर की सुख समृद्धि प्रभावित हो सकती है।